Hello everyone, welcome to my YouTube channel Educo Classes. मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हैं Educo Classes को। दोस्तों आज हम बात करेंगे INDIAN NATIONAL CONGRESS। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि यहाँ से आपके हर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछी जाती है। लेकिन जो आगामी बिहार शिक्षक भर्ती 2023 जो होने वाली है, यहाँ से भर भर कर क्वेश्चन पूछी गई है। इसलिए मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट INDIAN NATIONAL CONGRESS से आने वाले जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं, पूछे गए हैं, सारा मैं आपको इस वीडियो में करवाने वाला हूं। आप इस लेक्चर को अंत तक देखिए ताकि पूरी कंसेप्ट समझ में आ जाए और सारे क्वेश्चन आपसे अटेम्प्ट हो एग्जाम्स में। इसलिए इस सेशन को अंत तक देखें, एक भी क्वेश्चन आपसे छूटनी नहीं चाहिए। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि इस प्रकार की इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन आपको पहले मिले और नोटिफिकेशन आता रहे। तो बिना डिले के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बिहार शिक्षक की तैयारी आप कर रहे हैं तो आप वन टू फाइव हो या फिर आप नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व जो भी हो, टीजीटी या पीजीटी, तो आपके लिए एक सेशन, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि INDIAN NATIONAL CONGRESS से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछी जाती है। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, INDIAN NATIONAL CONGRESS was established by. INDIAN NATIONAL CONGRESS जो था स्टैब्लिश्ड किसके द्वारा किया गया था? A O Hume, Surendranath Banerjee, W C Banerjee, Annie Besant. तो दोस्तों यहाँ पर आपका आंसर हो जाता है A O Hume. A O Hume इनका नाम था, पूरा नाम था इस, इनका पूरा नाम था Allan Octavian Hume, Allan Octavian Hume. ये एक रिटायर्ड ब्रिटिश ऑफिसर थे जो इंडियन सिविल सर्विस में काम करते थे। जब इन्होंने INDIAN NATIONAL CONGRESS की स्थापना की थी तो इन्होंने नाम दिया था इंडियन नेशनल यूनियन, जो 1884 में था, ठीक है। फिर INDIAN NATIONAL CONGRESS की स्थापना 1885 में INDIAN NATIONAL CONGRESS के नाम से कर दी जाती है। और ये जो पहला मीटिंग जो करवाई जाती है वो आपका 28 दिसंबर 1885, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 28 दिसंबर, 28 दिसंबर, अ, 1885 ये दे। और ये गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय जो बॉम्बे में है, वहाँ पर ये सेशन, ये फर्स्ट मीटिंग हेल्ड होती है। और आपको मालूम होना चाहिए कि INDIAN NATIONAL CONGRESS का जो नाम जो दिया गया था वो दादा भाई नौरोजी के कहने पर, सजेस्ट पर INDIAN NATIONAL CONGRESS नाम चेंज कर दिया गया था। किसमें से? इंडियन नेशनल यूनियन से, टोटली चीज़ें यहाँ पर आपको क्लियर होनी चाहिए। जो पहला मीटिंग हुआ था वो आपका 72 डेलीगेट्स, 72 डेलीगेट्स पार्टिसिपेट किए थे और पहला जो प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट जिसको बोलते हैं डब्ल्यू सी बनर्जी ने किए थे। सबसे पहला प्रेसिडेंट डब्ल्यू सी बनर्जी और किसके द्वारा founded INDIAN NATIONAL CONGRESS established किया गया था A O Hume. Don't be confused it, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number second, the precursor of Indian National Congress was, the precursor of Indian National, precursor का मतलब INDIAN NATIONAL CONGRESS का नाम किससे किया गया था चेंज? तो British Indian Association, Indian Association, Indian National Union या इंडियन लीग या नन ऑफ द अबव या more than one of the above. तो INDIAN NATIONAL CONGRESS का पुराना जो नाम था इंडियन नेशनल यूनियन था दोस्तों, इंडियन नेशनल यूनियन। और दादा भाई नौरोजी के कहने पर, इंडियन नेशनल कहने पर मतलब सजेशन करने पर INDIAN NATIONAL CONGRESS स्थापित किया गया था, नाम दिया। और 28 दिसंबर 1885 का पहला मीटिंग गोकुलदास तेजपाल में हुआ था, जो बॉम्बे में सेटअप है। उसका पहला अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी ने किया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। जो मैंने आपको डिस्कशन किया वो सारा क्वेश्चन के रूप में आपका पूछा गया है B P S C के एग्जाम्स में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, the founder of the Indian National Congress was, जो फाउंडर थे ए ओ ह्यूम, वो क्या थे? Civil servant, social worker, scientist या कमांडर? तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि वो civil servant, retired civil servant थे। ठीक है, तो option A is correct. Next question पर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर वही से आ गया, when was Indian National Congress set up? The 28 December nineteen, uh, sorry, 1885 is correct answer. 28 December set in your mind, आप माइंड में सेट कर लो 28 दिसंबर 1885। ओके, और इसका पहला अध्यक्ष जो करने वाले थे W C Banerjee of 72 delegate, delegate जो थे पार्टिसिपेट किया था फर्स्ट। और कहाँ हुआ था? तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विद्यालय था बॉम्बे में। ठीक है, वहां पर ये मीटिंग हेल्ड की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। How many representative took part in first session? Question आ गया फिर से वही, तो से आपको मैं बताया 72 डेलीगेट्स। कितने डेलीगेट्स? 72 डेलीगेट्स। जो मैं आपको डिस्कशन किया सारा कुछ आपको क्वेश्चन के रूप में पूछी गई है B P S C 2011 में 53rd से लेकर 57 का जो B P S C exams हुई थी प्रीलिम्स, वहां पर ये पूछी गई थी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों। Next question, how many Muslim delegates participated in the second convention of the Indian National Congress? जो सेकेंड नेक्स्ट ये जो क्वेश्चन है इसमें कितने मुस्लिम पार्ट, डेलीगेट ने पार्टिसिपेट किया था? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो ये सेकेंड सेशन हुआ था कांग्रेस का कलकत्ता में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? कलकत्ता। ठीक है, कलकत्ता, अब इसे कोलकाता कहा जाता है। ठीक है, कब हुई थी? 1886 में, जिसमें, जिसमें जो प्रेसिडेंसी थे दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी याद रख लेना आप, दादा भाई नौरोजी ने नौरोजी ने आपका इसको लीड किया था, मतलब उनके अध्यक्षता में ये अधिवेशन हुआ था कलकत्ता 1886 में, और इसमें 33 मुस्लिम डेलीगेट ने पार्टिसिपेट किया था। तो क्वेश्चन यही पूछा जा रहा है कि कितने मुस्लिम डेलीगेट जो थे सेकेंड कन्वेंशन यानी सेकेंड जो कांग्रेस हुआ था डेलीगेशन, उसमें कितने मुस्लिम लोग पार्टिसिपेट किए थे। तो आपको 33 मुस्लिम हुआ। और कब हुआ था? तो 1886 में हुआ। और कहाँ हुआ था? तो कलकत्ता में हुआ। उसको प्रेसिडेंसी कौन किया? तो दादा भाई नौरोजी। इतने सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ से निकल कर आए। तो 33, 1886 क्लियर है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन आपका फिर से वही है कि the first conference of Indian National Congress held at, पूछी गई क्वेश्चन है 2008, 2007, 1997। ये सभी IAS, UPSC, Uttarakhand, UDA, LDA, BPSC 1997, मतलब ये हमेशा ये क्वेश्चन पूछी गई है। इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं क्योंकि यहाँ पर मुंबई और पुणे दे दिया जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर जो आपका बॉम्बे होगा, बॉम्बे। लेकिन यहाँ पर पहले अभी मुंबई कहा जाता है, पहले बॉम्बे कहा जाता था। Correct answer is C, option C is correct answer. Next question पर चलते हैं दोस्तों। कहा रहा है क्वेश्चन नेक्स्ट कि who was the first president of the Indian National Congress. Indian National Congress का फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था? तो डब्ल्यू सी बनर्जी। फर्स्ट कांग्रेस जो थे आपका फर्स्ट इंडियन नेशनल का जो प्रेसिडेंट जो हम बोलते हैं डब्ल्यू सी बनर्जी, इनका correct answer option B, option B is correct. पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों, आगे देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि who was the governor general and when Indian National Congress was founded in 1885। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि 1885 में जब INDIAN NATIONAL CONGRESS की स्थापना हुई तो उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि गवर्नर जनरल जो था लॉर्ड डफरिन था। Lord Dufferin very very important. Lord Dufferin का जो कार्यकाल रहा था 1884 से लेकर 1888 तक, ये चार साल का कार्यक्रम डफरिन का रहा था। और 1885 में डफरिन INDIAN NATIONAL CONGRESS का स्थापना हुआ था। और दूसरी मैं बात बता दूं कि डफरिन ने ही एक स्टेटमेंट दिया था कि Congress is an organisation of microscopic minority. Clear है यहाँ तक? तो आपको मैं बता दूं कि फर्स्ट जो सेशन था, फर्स्ट सेशन बॉम्बे में हुई थी और उसकी अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी ने किया। सेकेंड अध्यक्षता जो थी दादा भाई नौरोजी ने किया 1886 कलकत्ता में, ठीक है। और थर्ड जो आपका था बदरुद्दीन तैयबजी, बदरुद्दीन तैयबजी ने किया जो फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट थे। द थर्ड सेशन इन्होंने किया था। कब किया था? आ, आपका 27 28 दिसंबर 1887 मद्रास में बदरुद्दीन तैयबजी ने थर्ड सेशन जो था कांग्रेस का उनको लीड किया। कब किया? 1887 में।
ठीक है, तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पर निकल के आती है। तीन चार क्वेश्चन आपको मैंने यहाँ पर आपको बताने की कोशिश किया। ठीक है, तो इस तरीके से आपका यहाँ पर आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि एक क्वेश्चन से आप चार पांच क्वेश्चन यहाँ को देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों मैं अभी जो डिस्कशन किया सेम क्वेश्चन फिर से पूछी गई फोर्टी B P S C two thousand one में। The second session of the Indian National Congress was presided over by Ganesh Agarkar, Surendranath Banerjee, Dadabhai Naoroji, Firoz Shah Mehta. तो आपका आंसर आपके सामने है, दादा भाई नौरोजी। ओके, कब हुआ था? 1886 में। कहाँ हुआ था दोस्तों? तो बता दीजिए कोलकाता में। कहाँ हुआ था? कोलकाता में। उसके बाद बदरुद्दीन तैयब जी ने जो आपका मद्रास में थर्ड सेशन को लीड किया था। कब किया था? तो 1887। क्लियर है? फर्स्ट मुस्लिम भी थे वो। तो फर्स्ट सेकेंड आपका यहाँ पर क्या निकल कर आया? दादा भाई नौरोजी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, In 1889, a committee was set up in Britain to gain support for the Congress. Who amongst the following was its president? तो 1889 में एक कमेटी बनाई गई ब्रिटेन में जो कांग्रेस को सपोर्ट करने के लिए, इंडिया, इंडिया में जो कांग्रेस थी उसको सपोर्ट करने के लिए बनाई गई थी। तो यहाँ पर ये चीज़, who among the following was its president, उस कमेटी का प्रेसिडेंट कौन थे? तो मिस्टर डिगबाई था। मिस्टर डिगबाई जो थे आपका ऑप्शन बी इज करेक्ट. तो आपको मैं बता दूं कि ये सपोर्ट मतलब करने के लिए बनाई गई थी INDIAN NATIONAL CONGRESS को इंग्लैंड में 1889 में। ठीक है, उस समय का प्रेसिडेंट डिगबाई थे। जो committee Indian, it was the committee of Indian National Congress. This committee release weekly magazine. तो इस एक कमेटी जो है वीकली मैगजीन रिलीज करती थी, ध्यान रखना वो वीकली मैगजीन का नाम था इंडिया। इंडिया करके क्यों? क्योंकि जो इंडियन इशू है ब्रिटिश से, जो इंडिया में इशू है ब्रिटिश के अकॉर्डिंग, ब्रिटिश के अगेंस्ट में, तो उस इशू को इसमें दिखा, दिखाया जा रहा था। तो इंडिया करके मैगजीन था जो इस कमेटी ने रिलीज़ किया था, रिलीज़ करती थी वीकली मैगजीन के रूप में। ठीक है, तो मिस्टर डिगबई इस कमेटी का प्रेसिडेंट थे। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चंस पर। क्वेश्चन नेक्स्ट रहा कि first Muslim president of Indian National Congress was. तो फर्स्ट मुस्लिम कांग्रेस जो थे आपका बदरुद्दीन तैयब जी। मद्रास में इनको थर्ड मद्रास, मद्रास जो था वहाँ पर इन्होंने आ, लीड किया, प्रेसिडेंस के रूप में रिस्पॉन्सिबिलिटी ली। और कब किया? 27 से लेके 30 दिसंबर में जो आ, आ, प्रोग्राम हुई थी, जो सेशन हुआ था, ठीक है, और nineteen eighty eighty seven, sorry eighty eighty seven में, ठीक है, मद्रास में। तो उसकी जो फर्स्ट जो प्रेसिडेंशियल था, प्रेसिडेंट जो थे इस कॉन्फ्रेंस, इस कांग्रेस की सेशन का, वो कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। ये फर्स्ट मुस्लिम थे जिन्होंने आ, ये लीड किया था, ठीक है। थर्ड सेशन था कांग्रेस का, ये ध्यान रखेंगे। तो फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट अगर पूछा जाए तो बदरुद्दीन तैयबजी कब किए थे? तो 27 30 दिसंबर 1887 में। कहाँ किए थे? तो मद्रास में। क्लियर यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब सेकेंड इसी से रिलेटेड अगर ये पूछ दिया जाए कि सेकेंड मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन था INDIAN NATIONAL CONGRESS का, 2020 में ये क्वेश्चन B.P.S.C में पूछी गई है दोस्तों, सेकेंड मुस्लिम कांग्रेस प्रेसिडेंट। तो सेकेंड मुस्लिम आपको कांग्रेस जो प्रेसिडेंट थे वो रहमतुल्लाह मोहम्मद सियानी, रहमतुल्लाह मोहम्मद सियानी। अब यहाँ से एक दो क्वेश्चन और भी निकल कर सामने आ जाएगा कि रहमतुल्लाह मोहम्मद सियानी जो है कहाँ पर और किस सेशन को लीड किया था। पहला क्वेश्चन तो आपका सामने है कि सेकंड मुस्लिम प्रेसिडेंट थे रहमतुल्लाह मोहम्मद सियानी। इन्होंने जो प्रेसिडेंट किया था 1896 में, 1896 में और कलकत्ता सेशन को लीड किया था। कौन सा सेशन? कलकत्ता सेशन को इन्होंने लीड किया। क्लियर है यहाँ तक? और इसी सेशन में वंदे मातरम को गाया गया था। वंदे मातरम, ध्यान देंगे, वंदे मातरम नेशनल एंथम की बात नहीं कर रहा हूँ, नेशनल सॉन्ग की बात कर रहा हूँ दोस्तों, वंदे मातरम। तो यहाँ पर से तीन क्वेश्चंस आपके बनेंगे, चार क्वेश्चन कि सेकेंड मुस्लिम प्रेसिडेंट जो थे आपका रहमतुल्लाह मोहम्मद सियानी थे। नेक्स्ट ये कब लीड किए थे? तो 1896 कलकत्ता सेशन को लीड किए थे। इसमें क्या इंपॉर्टेंट रोल था? तो वंदे मातरम इसमें गाया गया था। जो वंदे मातरम आपका रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा, सॉरी बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा ये नैरेट किया गया था, ठीक है। तो वंदे मातरम यहाँ पर गाया गया था रहमतुल्लाह मोहम्मद सियानी ने। क्लियर है यहाँ तक? आगे हम देखते हैं। तो आपको अच्छा लग रहा होगा ये सेशन, तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करेंगे, ठीक है दोस्तों। Question number 40, the first European to be elected as the president of INDIAN NATIONAL CONGRESS। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन आता है कि द फर्स्ट यूरोपियन कौन थे जो इलेक्टेड किया गया था president for the INDIAN NATIONAL। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जॉर्ज यूल जो पहले ऐसे यूरोपियन थे कि जिन्हें लीड करने का मौका दिया गया था कांग्रेस सेशन को, और ये जॉर्ज जो यूल थे पहले ऐसे यूरोपियन थे, और ये किस सेशन को लीड किया था? तो फोर्थ सेशन को, फोर्थ सेशन को लीड किया था। और ये कब किए थे? 1888 में। क्लियर है? 1888 को इन्होंने लीड किया था दोस्तों। अब यहाँ पर एक चीज़ और आपको बन जाए कि 1888 में कहाँ पर हुआ था ये सेशन? तो इलाहाबाद में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? इलाहाबाद। तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन आपको फिर से निकल के आता। फोर्थ सेशन आपको कब हुआ? 1888 में। कहाँ हुआ? इलाहाबाद में। इसको फर्स्ट यूरोपियन कौन थे जो लीड किया था? तो जॉर्ज यूल ने किया था। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। Next question, who among the following was never concerned with the INDIAN NATIONAL CONGRESS। इनमें से कौन सा INDIAN NATIONAL CONGRESS से मतलब नहीं रखते थे? तो आपका सर सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान, तो ये आंसर हो जाएगा। इनका कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हम बता दें कि ये जो थे जुडिशियल सर्विस में थे कब? 1857। और ये लॉयल थे, किसके लॉयल थे? तो ये आपका ब्रिटिशर्स के लॉयल थे। और ये पब्लिश करते थे, एक मैगजीन पब्लिश करते थे जिसका नाम था राजभक्त मुस्लिमा। क्या नाम था? Rajbhakt, Rajbhakt Muslima, B H A K T, Bhakt Muslima, M U S L I M A, Muslima. इस तरीके से इन्होंने ये तो to express loyalty towards British and established United Indian Patriotic Association. Clear है? तो यहाँ पर इन्होंने लॉयलिटी दिखाया ब्रिटिश के रिगार्ड में, और इन्होंने एक मैगजीन निकालती निकाले थे जिन्होंने राजभक्त मुस्लिमा के नाम से, ठीक है। और ब्रिटिश के हेल्प से इन्होंने United Indian Patriotic Associate Association का सेटअप भी किया था। और किसके कॉपरेशन से? राजा शिव प्रसाद के कॉपरेशन से। पता है आपको राजा शिव प्रसाद को क्या कहा जाता था? राजा शिव प्रसाद, इन्हें कहा जाता था सितारे हिंद। दोस्तों यहाँ याद रखेंगे, सितारे हिंद इन्हें कहा जाता था राजा शिव प्रसाद। अगर ये क्वेश्चन नहीं भी आएगा, सितारे हिंद, ओके। और सर सैयद अहमद के बारे में एक चीज़ और आपको बता दें, इन्होंने एक एंग्लो मोहम्मद ओरिएंटल स्कूल जो अलीगढ़ में 1875 में अलीगढ़ में एंग्लो मोहम्मद मोहम्मदन ओरिएंटल स्कूल को सेटअप किया था 1875 में दोस्तों। और western subject science and Muslim religious को यहाँ पर पढ़ाया जाता था, ठीक है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से निकल कर आपके सामने आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। यहाँ पर क्वेश्चंस आपके सामने ये रहा कि who among the following was never elected as the president of the Indian National Congress. इनमें से कौन सा नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट के रूप में इलेक्ट नहीं हुए? तो Bal Gangadhar Tilak, Bal Gangadhar Tilak is the correct answer. इनके बारे में कुछ ये पूरा डिटेल कुछ बता देते हैं कि आपको मालूम होना चाहिए कि लाला लाजपत राय जो थे शेरे पंजाब के नाम से जाने जाते हैं, लायन ऑफ पंजाब के नाम से जाना जाने जाते हैं। और INDIAN NATIONAL CONGRESS कलकत्ता जो अधिवेशन हुआ था, कलकत्ता अधिवेशन 1922 को इन्होंने पार्टिसिपेट किया। लाला लाजपत राय के बारे में और भी ये जो एक ये ऑथर भी था अनहैप्पी इंडिया, अनहैप्पी इंडिया लिखी गई है लाला राज राजपत के राय, लाला लाजपत राय के द्वारा, ठीक है। एनी बेसेंट के बारे में तो जानते हैं, एनी बेसेंट जो फर्स्ट लेडी थी जो INDIAN NATIONAL CONGRESS की थी। अब first Indian National Congress, first Indian lady कौन थी जो INDIAN NATIONAL CONGRESS को लीड की थी? तो आप मुझे बताएं कमेंट करके, ऐसा इस, इस टाइप का क्वेश्चन आपको आगे है, ठीक है। मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू की अगर हम बात करें, उसके पहले आपको एनी बेसेंट के बारे में बता दें, ये एंग्लो आयरिश नेशनलिस्ट लेडी थी, ठीक है। तो कह सकते हैं थियोस थियोसफिकल सोसाइटी 1907 यानी 1907 से लेकर 1933 को इन्होंने सेटअप किया। He she constituted Home Rule League in 1960। He became the first female president INDIAN NATIONAL CONGRESS। Clear है यहाँ तक? कब? 1917 में। 1917 में ये फर्स्ट इंडियन फीमेल प्रेसिडेंट बनाई गई, ठीक है। उसके बाद अगर मोतीलाल नेहरू की अगर हम बात करें तो मोतीलाल नेहरू को भी कांग्रेस का लीड करने का मौका दिया गया और कब दिया गया? तो 1919 और 1928, ठीक है। 1919 ये मोतीलाल नेहरू 1919 में, 1919 में और 1928 में, 1928 में दो टू टाइम्स इन्हें बनाया गया था। और इस्टेब्लिश स्वराज पार्टी, और स्वराज पार्टी मोतीलाल नेहरू ने ही स्वराज पार्टी का सेट इस्टेब्लिश किया था। कब किया था इस्टेब्लिश्ड? 1923 में। 1923 में मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी को इस्टेब्लिश किया गया किए और 1919 और 1928 में मोतीलाल नेहरू ने ही, अ, कांग्रेस को लीड किया। क्लियर है यहाँ तक? आगे बात करते हैं। बाल गंगाधर तिलक तो थे नहीं, तो बाल गंगाधर तिलक एक्चुअली तिलक का जो जन्म हुआ था चितपवन, अ, ब्राह्मण फैमिली में, चितपवन ब्राह्मण फैमिली में हुआ था जो महाराष्ट्र में था, ठीक है। इन्होंने दो न्यूज़पेपर, एक केसरी और एक मराठा, तो ये और ये फेमस थे एक स्लोगन के लिए, Swaraj is my birth right, birth right, I shall have it, I, I have shall, I shall have it, okay. It was never elected president of Congress. तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि बाल गंगाधर तिलक को कभी भी INDIAN NATIONAL CONGRESS का प्रेसिडेंट नहीं बनाया गया। क्लियर यहाँ तक? तो Swaraj is our birth right कौन बोला था? तो I will have it, I will have it, ठीक है, आई शैल हैव इट भी बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, who was the first women president, who was the first women president of INDIAN NATIONAL CONGRESS। अभी आपको मैंने बताया कौन और किस, अ, किस सेशन में, तो अभी बताइए फटाफट। 1917 में, और कौन सा सेशन था? Calcutta session. Very good, Calcutta session. Clear यहाँ तक? चलिए और ध्यान देंगे, कंफ्यूज मत करना। होम रूल लीग जो था ये सेटअप किया गया था एनी बेसेंट के द्वारा, और एनी बेसेंट कब की थी ये? 1916 में। एनी बेसेंट, एनी बेसेंट ये फर्स्ट लेडीज थी, और फर्स्ट इंडियन लेडी जब कहेगा तो दूसरा हो जाएगा। Clear? Calcutta session 1970। Next question में चलते हैं।
देखिए क्वेश्चन आ गया, हुआ द फर्स्ट इंडियन वुमेन. तो फर्स्ट इंडियन वुमेन अगर हम बात करेंगे तो सरोजनी नायडू का आंसर। दोस्तों यहाँ पर दो तीन क्वेश्चन बन सकता है। यहाँ पर फोर्टीन सेशन को, दो फोर्टीन चालीसवां जो सेशन हुआ था INDIAN NATIONAL CONGRESS को, उसको लीड की थी। और कहाँ पर ये हुआ था? कानपुर में हुआ था। कानपुर में कब हुआ था? 1925 में हुआ था, ध्यान रखेंगे। फोर्टीनथवां सेशन था कानपुर में, 1925 को लीड करने वाला कौन थे? सरोजनी नायडू, ठीक है। और ये लॉयल ट्रस्टफुल कलीग थे गांधी जी का, ध्यान रखेंगे। और ये बहुत बार जेल में भी गए थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे, इंडिपेंडेंस फ्रीडम फाइटर थे। एंड द फर्स्ट इंडियन वुमेन जो आ, आपका गवर्नर, ये ध्यान रखेंगे कि जब इंडिया आज़ाद हुआ तो उत्तर प्रदेश का फर्स्ट गवर्नर भी बनी। उत्तर प्रदेश का फर्स्ट गवर्नर 1947 से 49 तक ये रही, फर्स्ट गवर्नर बनी उत्तर प्रदेश का। क्लियर है यहाँ तक? दो तीन क्वेश्चन आपको, यानी चालीसवां सेशन को लीड कौन किया 1925 में? सरोजनी नायडू ने। कहाँ पर हुआ? कानपुर में हुआ। और फर्स्ट गवर्नर जो बनी थी उत्तर प्रदेश का 1947 49 में, वो आपका कौन थे? सरोजनी नायडू। और दूसरा आंसर फर्स्ट इंडियन लेडी जो कांग्रेस, INDIAN CONGRESS को लीड किया वो सरोजनी नायडू थे। इतने सारे क्वेश्चन आपको यहाँ से बन गए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों। Who among the following was the youngest person to become the president of the INDIAN NATIONAL CONGRESS? वो यंगेस्ट पर्सन कौन थे जो INDIAN NATIONAL CONGRESS का प्रेसिडेंट बनाया गया? दोस्तों आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। VVI आप कर लो, यहाँ लिख लो आप VVI करके कमेंट भी कर देना, ठीक है। तो यही जो थे अब्दुल कलाम आज़ाद, और इनके बारे में और भी कुछ मैं आपको बता दूं, जाना मैं नहीं कहीं, ओके। आप वीडियो को अंत तक देखो, बहुत सारे ऐसे ऐसे फैक्ट है जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। यहाँ से एक भी क्वेश्चन आपको छूटेगा ही नहीं ये वीडियो देखने के बाद। तो आप देख लो, अब्दुल कलाम आज़ाद, अब्दुल कलाम आज़ाद ऐसे व्यक्ति थे जो सबसे यंगेस्ट थे INDIAN NATIONAL CONGRESS के प्रेसिडेंट बनने में। और ये आपको मैं बता दूं कि दिल्ली, दिल्ली में जब सेशन हुआ था, दिल्ली में 1923, 1923 में जो दिल्ली में सेशन हुआ था उस सेशन को इन्होंने लीड किया था। और आपको मैं बता दूं कि ये 6 टाइम्स, ये ऐसे पर्सन थे, ये क्वेश्चन हमेशा हुए, कौन सा ऐसे व्यक्ति है जो 6 टाइम्स INDIAN NATIONAL CONGRESS का लीड किया, तो 6 टाइम्स ये प्रेसिडेंट बनाए गए, 6 टाइम्स। कब से कब तक? 1940 से लेकर 1946 तक, ये ध्यान रखेंगे। क्लियर है? ये ऐसे व्यक्ति थे। जवाहरलाल नेहरू की अगर हम बात करें तो जवाहरलाल नेहरू ने आईएनसी को जो आपका लीड किया था लाहौर अधिवेशन को लीड किया था 1929 में, लाहौर अधिवेशन को लीड किया था। आनंदा आनंदा मोहन बोस की अगर हम बारे बात करें तो 1898, 1898 में, 1898 जो आपका मद्रास में हुआ था सेशन, उसको लीड किया था। क्लियर यहाँ तक? और भूपेंद्र नाथ बोस की अगर हम बात करें तो ये भी मद्रास में 1914 में किए थे। इन्होंने 1914 में मद्रास, मद्रास जो सेशन हुआ था मद्रास में, उस सेशन को इन दोनों ने लीड किया था। आई रिपीट, जवाहरलाल नेहरू लाहौर अधिवेशन को 1929 में, अब्दुल कलाम आज़ाद दिल्ली 1923 में, आनंद मोहन बोस 1898 मद्रास में और भूपेंद्र नाथ बोस 1914 मद्रास में। अब्दुल कलाम आज़ाद के बारे में बता दिया मैंने, ये सबसे यंगेस्ट पर्सन थे और 6 टाइम्स ये INDIAN NATIONAL CONGRESS INC का प्रेसिडेंट बनने वाले पहले व्यक्ति थे और इसके बाद कोई नहीं इतने लंबे समय तक रहे थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Next question, at which place was the twenty seventh session of the Indian National Congress? Very very important for B P S C teachers के लिए। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बांकीपुर, बांकीपुर जो था सत्ताईसवां जो सेशन हुआ था वो बांकीपुर में हुआ था। ठीक है, सत्ताईसवां ट्वेंटी सेवन सेशन कब हुआ था? तो ये आपका 1912 में हुआ था। कब हुआ था? 1912 में हुआ था। बांकीपुर कहाँ पर है? बांकीपुर पटना, बांकीपुर पटना, बांकीपुर पटना है। ठीक है, और ये किसके प्रेसिडेंसी में हुआ था? आर एन मुंदोलकर। और यहाँ का प्रेसिडेंट कौन था? आर एन मुंदोलकर। ध्यान रखेंगे, आर एन मुंदोलकर यहाँ का लीड करने वाले बांकीपुर की आईएनसी का प्रेसिडेंट थे। ठीक है, और कह सकते हैं ए ओम, इसी में ए ओ ह्यूम, ए ओ ह्यूम ने क्या कहा था पता है? इन्हें कहा गया था father of the Indian National Congress. यानी 1912 में बांकीपुर अधिवेशन में father of Indian National Congress किसे कहा गया था? ए ओ ह्यूम को कहा गया था। ठीक है, फादर ऑफ इंडिया इसी में कहा गया था। ठीक है, आर एन मुंदोलकर जो थे ये आपका लीड कर रहे थे। बांकीपुर सत्ताईसवां अधिवेशन था, कब हुआ था? 1912 में। और इसी सेशन में ए ओ ह्यूम को father of Indian National Congress कहा गया था। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें बाल गंगाधर तिलक ने Swaraj is my birth right I shall have it कहा था इस सेशन में, और इस सेशन को कहाँ पर हुआ था, यही क्वेश्चन है कि in which of the following session of the Indian National Congress Bal Gangadhar Tilak had express Swaraj is my birth right I shall have it, I shall have it, मैं इसे लेकर रहूंगा। तो ये लखनऊ सेशन था दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर लखनऊ सेशन जो था, लखनऊ पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है। लखनऊ पैक्ट, लखनऊ पैक्ट 1916 इसमें जो एक्सट्रीमिस्ट और जो मॉडरेट लोग थे वो फिर से मिल जाते हैं। एक्सट्रीमिस्ट जो मॉडरेट लोग थे वो मिलकर काम करने की बात करते हैं और यहीं पर कांग्रेस लीग एग्रीमेंट होती है, कांग्रेस लीग एग्रीमेंट होती है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि तिलक एंड आ, तिलक जो थे एनी बेसेंट के कहने पर यहाँ effort of the Tilak and Annie Besant यहाँ पर ये चीज़ें मिलते हैं लोग। तो 1906 Lucknow pact, okay sorry like 1916 की बात कर रहा था मैं। चलिए आगे देखते हैं। Who among the three Lal, Bal and Pal became president of the INDIAN NATIONAL CONGRESS? तो आपको लाला लाजपत राय, आपको इसके पहले मैंने आपको डिस्कस किया था, शेरे पंजाब के नाम से इन्हें जाना जाता है। और कलकत्ता अधिवेशन, कलकत्ता अधिवेशन 1920 में इन्हें प्रेसिडेंट करने का मौका मिला था, प्रेसिडेंसी करने का। आ, तो ये एक ऐसे थे लाल बाल पाल में से यही एक ऐसा व्यक्ति थे जिन्हें बनाया गया था प्रेसिडेंट। बाल गंगाधर तिलक को नहीं बनाया गया था, बिपिन चंद्र पाल को नहीं बनाया गया था और नन ऑफ द अबव को। ओके, तो answer A is correct. Okay, next question पर चलते हैं। एक्चुअली इस सेशन में, इस वीडियो में थर्टी क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूँ, फटाफट आगे क्वेश्चन करते हैं, आपको मज़ा आ रहा होगा। ये वीडियो कंप्लीट अगर देखोगे ना तो आपको छूटने वाली नहीं है। क्लियर है दोस्तों? Next, who said the Congress movement was neither inspired by the people nor devised या प्लान बाय देम? तो लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय ने कहा था, एक आर्टिकल था, ठीक है, कांग्रेस मूवमेंट, उसी आर्टिकल में इन्होंने कहा था ये चीज़, Congress movement was neither inspired by the people nor advised या प्लान बाय देम। तो Lala Lajpat Rai answer. Next question पर चलते हैं दोस्तों। Next question, who was the president of Gaya session? Gaya session को लीड कौन किया था और कब हुआ था? 1922 में। तो 1922 में गया में हुआ था कांग्रेस का सेशन और उसको लीड करने वाले चितरंजन दास थे, चितरंजन दास। ओके, आपको मैं बता दूं चितरंजन दास जो थे काफ़ी एक प्रोमिनेंट लॉयर थे, एमिनेंट लॉयर थे दोस्तों। और अरविंद घोष जो थे अलीपुर बॉम्ब केस में जब फंसे थे तो उसको बहुत अच्छा एक डिफेंडर साबित हुए थे, डिफेंडर मतलब अच्छे से उन्हें बचाव किया था। Along with Motilal Nehru he formed Swaraj party, और मोतीलाल नेहरू के साथ चितरंजन दास ने स्वराज पार्टी को स्थापना करने में इनका इंपॉर्टेंट हाथ था, ठीक है। तो he was declare policy entering the council and disrupting their function. He is also known as Deshbandhu. तो चितरंजन दास को देशबंधु कहा जाता है, देशबंधु है ना, देशबंधु, ठीक है। तो देशबंधु चितरंजन दास 1922 गया सेशन को लीड करने वाले व्यक्ति थे। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि महात्मा गांधी जो थे वो कौन से एक INDIAN NATIONAL CONGRESS को लीड करने वाले, किस सेशन को लीड किया था उन्होंने प्रेसिडेंस के रूप में? तो वो बेलेगांव, बेलेगांव एक जगह था, उसको इन्होंने लीड किया था। कौन? महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने बेलेगांव को किया था। वो कब था? वो आईएनसी का 1924 में, 1924 में, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने बेलेगांव को लीड किया था। दोस्तों दोस्तों मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता देता हूँ कि जवाहरलाल जो नेहरू थे वो आपका, जवाहरलाल नेहरू जो थे लाहौर सेशन 1929 को, लाहौर, लाहौर लखनऊ सेशन, लखनऊ सेशन, लखनऊ सेशन जो था 1936 वाले को लीड किया था। फैजपुर सेशन, फैजपुर सेशन को जो लीड किया था 1937। ध्यान रखना ऐसे सेशन बार बार होते हैं तो 1937 फैजपुर सेशन, लखनऊ सेशन 1936 और 1929 लाहौर सेशन को लीड कौन किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। एक, अ, सरदार वल्लभ भाई पटेल की अगर हम बात करें, पटेल जी ने आपका कराची सेशन को, कराची सेशन को, अ, ये हेल्ड किया था 1931 में, कराची सेशन को। लाहौर को 1929 में आपको जवाहरलाल नेहरू ने और आपका 1931 में कराची सेशन को कौन लीड किया था दोस्तों? पटेल जी ने। और कानपुर में जो सेशन हुआ था आपका, मैं बताया था चालीसवां सेशन हुआ था जो 1924 में, क्लियर है, 1924 में हुआ था। आ, 1924 में आपका गांधी जी ने, गांधी जी ने बेलगांव में किया था 1924 में, ठीक है। कराची सेशन जो हुआ था 1925 में हुआ था कानपुर में, सॉरी कानपुर में, कानपुर वाला जो सेशन जो आपका सरोजिनी नायडू ने लीड किया था, ये कानपुर सेशन बोला जाता है 1925 में, ठीक है, चालीसवां सेशन था। बेलगांव महात्मा गांधी, आ, आपको मैं आपको यहाँ बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। जनगणमन, जनगणमन जो हमारा एंथम है जो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा रचित है, ये आपका एडॉप्ट किस सेशन में गाया गया था? नेशनल कांग्रेस 27 दिसंबर 1911, यानी 27, 27 दिसंबर 1911 में इसको गाया गया। कलकत्ता सेशन था ये, ठीक है। कौन सा सेशन? कलकत्ता, कलकत्ता, कलकत्ता सेशन में ये जनगण मन ऑफिशियली, और इसे अडॉप्ट कर किया गया कब? जनगण मन को जनवरी 24 जनवरी 1950 को अडॉप्ट किया गया नेशनल एंथम के रूप में। तो I repeat, Jana Gana Mana created by किसके द्वारा रिटर्न किया गया था? बंगाली में रिटर्न किया गया था रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। इसे नेशनल एंथम के रूप में अडॉप्ट किया गया 24 जनवरी 1950 को। और कब किस सेशन में गाया गया? तो 1911 में कलकत्ता सेशन, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, president of INDIAN NATIONAL CONGRESS और इंडिपेंडेंस के टाइम में यानी 1946 1947 के टाइम में आ, कौन थे हमारा आईएनसी का प्रेसिडेंट कौन थे? तो जेबी कृपलानी की बात करते हैं। जेबी कृपलानी, इनका जो पूरा अगर नाम बात करें हम इनका तो क्या जीवनतम जीवंतरम भगवनदास भगव भगवान दास भगवान दास कृपलानी, ठीक है, कृपलानी, समझ में आई बात है। जीवंतरम भगवान दास कृपलानी इनका पूरा नाम था, ठीक है। तो ये जो थे हमारा जब इंडिपेंडेंस के टाइम में ये हमारे प्रेसिडेंट थे जेबी कृपलानी। क्लियर। गांधी जी के साथ में काफ़ी ज़्यादा इनका पार्टिसिपेशन था, क्विट इंडिया मूवमेंट में पार्टिसिपेट किए थे इन्होंने, साल्ट सत्याग्रह में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और he was the great Gandhian socialist and environmentalist mystics and freedom fighter. Okay, तो ये काफ़ी ज़्यादा इनका ये सभी अचीवमेंट रहा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सेशन को छोड़कर नहीं जाना है। सेशन लास्ट, ये थर्ड सेकंड लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। The Haripura session of INDIAN NATIONAL CONGRESS बहुत ही इंपॉर्टेंट पूछा जाता है हमेशा एग्जाम्स में। 1938 में हुआ था हरिपुरा, इसको लीड कौन किया था? तो आपको मैं बता दूँ सुभाष चंद्र बोस ने। हरिपुरा सेशन को लीड किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने दोस्तों। क्लियर है। तो सुभाष चंद्र बोस के बारे में कुछ जान लेते हैं। इसी सेशन में आपको मैं बता दूँ हरिपुरा पहले है कहाँ, तो हरिपुरा आपका गुजरात में पड़ता है, ठीक है। तो सुभाष चंद्र बोस के जो था ये कैमा सेशन था, तो हरिपुरा जो था फिफ्टी वन, फिफ्टी वन जो सेशन था, फिफ्टी वन सेशन वहाँ था कांग्रेस का ये, ठीक है। और आपको मैं बता दूँ कि नेशनल प्लानिंग कमेटी जो कंस्टिट्यूट किया गया था, ठीक है, इसी सेशन में, और जो जवाहरलाल नेहरू जो थे elected as the president of this committee, यानी नेशनल प्लानिंग कमेटी जो बनाई गई थी, national, national planning committee NPC की, उसका जो कमेटी का प्रेसिडेंट जो बनाया गया वो आपका जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया। और राजेंद्र प्रसाद जो थे नाइनटीन थर्टी फोर के प्रेसिडेंसी के रूप में जो आईएनसी होने वाला था उसका यहाँ पर उनको इलेक्ट किया गया। अब्दुल कलाम आज़ाद को कांग्रेस का जो नाइनटीन फोर्टी में फोर्टी सिक्स में जो हुआ था, मतलब कंटिन्यू छः सालों तक के लिए इनको लीड करने का मौका दिया गया था अब्दुल कलाम आज़ाद, और सबसे यंगेस्ट भी थे, ठीक है। और जेबी कृपलानी भी जो लीड करेंगे मेरठ सेशन को, लेकिन मेरठ सेशन कैंसिल हो गई थी और बाद में मेरठ सेशन को लीड ना करके वो क्या लीड किए थे 1946 में, ठीक है। जेबी कृपलानी ने आपका INDIAN NATIONAL CONGRESS को लीड किया था, ठीक है। Which was held, sorry I am extremely sorry, Meerut में ही हुआ था वो, और 1946 में हुआ था। कब हुआ था? मेरठ में 1946। तो सारा ये डिसाइडेड हुआ था कि कौन सा सेशन को कौन लीड करेगा प्रेसिडेंट के रूप में, तो ये सारा चीज़ डिसाइडेड यहीं पर हुआ था, हरिपुरा अधिवेशन में 1938 में हुआ था और सुभाष चंद्र बोस। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कि in which one of the following session Congress declare its policy towards the Indian states for the first time. तो आपका, या मैं आपको बता दूं कि इसका आंसर लखनऊ होगा। लखनऊ सेशन में इन्होंने कि, अ, कौन सेशन में डिक्लेयर किया था policy toward Indian state for the first time, Lucknow session. Clear है। इन्होंने बताया कि socialism as the key of to the solution of Indian problem at the session of INDIAN NATIONAL CONGRESS 26 दिसंबर 1936 को ये हुआ था। कब हुआ था? 26 दिसंबर 1936, ठीक है। तो सोशलिज्म को इन्होंने की बताया सॉल्यूशन ऑफ इंडियन प्रॉब्लम को। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आज का लास्ट लास्ट है, काफ़ी इजी है क्योंकि पहले ही डिस्कस कर दिया मैंने कि इसमें से कौन सा ऐसे व्यक्ति थे जो 6 सालों तक कंटिन्यूसली कांग्रेस का प्रेसिडेंट के रूप में काम किया, ठीक है, और यंगेस्ट भी थे, तो आपको मालूम होना चाहिए। अब अब्दुल अबुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद। क्लियर है। तो दोस्तों ये सेशन आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। नेक्स्ट सेशन में फिर मिलते, तब तक अपना ख्याल रखेंगे। Okay, keep learning, keep practicing, have a good day. जय हिंद दोस्तों।